CC9Pro जो 5 नवंबर को लॉन्च कर रहा है Xiaomi, जिसमें कह रहे हैं Snapdragon 730G होगा, उसमें Snapdragon 855 या Snapdragon 855 Plus क्यों नहीं है? तो आज की वीडियो में हम यही बात करेंगे। मैं आपका दोस्त साहिल स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। तो शुरू करते हैं आज की। तो जैसे हमें पता है CC9Pro आ रहा है 108 मेगापिक्सल के कैमरे के साथ, 5 कैमरे हैं और 6.547 इंच की स्क्रीन है, 5300 एम एच की बैटरी है, 30 वॉट का फास्ट चार्जर मिलेगा। तो फ़ोन की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से अगर इसे प्रोसेसर एक बढ़िया प्रोसेसर दे देते तो ये फ्लैगशिप फ़ोन से कम ना होता, मगर Xiaomi ने नहीं दिया। क्यों? तो Xiaomi का जो स्पोक्समैन है वांग तेंग, उसने आज इसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भाई इसका जो कैमरा है वो काफ़ी कॉस्टली है। जो पुराना CC9 आया था, CC9, CC9 Meitu edition या CC9e, उससे इसका कैमरा 5 गुना ज़्यादा है। प्लस अगर हम इसमें Snapdragon 855 प्लस या 855 यूज़ करते तो हमारी cost near about thirty two to thirty five thousand हो जाती, जो इस टाइम फ़ायदा नहीं है उस प्राइस रेंज में लाने का, क्योंकि इस टाइम 5G उस प्राइस रेंज में आ रहे हैं तो कोई भी नहीं लेगा। तो करके इन्होंने छोटा प्रोसेसर यूज़ किया। ऊपर से जैसे इसके कैमरे की बात की जाए तो पहला है सैमसंग, आपको पता ही है सैमसंग आइसोल, आइसोसेल एच एम एक्स का सेंसर यूज़ किया, 108 मेगापिक्सल का कैमरा। जो उसका दूसरा कैमरा है वो है 20 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, जिसमें 117 डिग्री का एंगल का वाइड एंगल मिलेगा। तीसरा इसका कैमरा मिलेगा आपको अल्ट्रा फोकस लेंस, जो जिसमें 10x का हाइब्रिड जूम प्लस 50x का डिजिटल जूम मिलेगा। और चौथा कैमरा है 12 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस। 12 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस भी छोटा मोटा लेंस नहीं है, जो Mi 8 में मेन कैमरे का यूज़ किया था वो ही इसमें यूज़ किया गया है सोनी I am x three sixty three के साथ। इसका माइक्रो 1.4 माइक्रोन के साथ आता है, एफ वन पॉइंट सेवन एपर्चर के साथ आता है। तो भाई अगर ये कैमरे का यूज़ किया गया तो ये आप सोच सकते हैं इसकी कॉस्ट भी उन्हें पड़ी होगी। लास्ट कैमरा है 1.5 सेंटीमीटर सुपर माइक्रो लेंस। तो भाई अब कैमरे की अब डिटेल्स देखा जाएगा तो इन्होंने कोई एक कैमरा नहीं 108 मेगापिक्सल का, बाकी कैमरे भी बहुत खास हैं। 5 कैमरे तो रियर में मिले हैं, साथ में 4 फ्लैश मिलेगी, डुअल ओ आई ए सपोर्ट मिलेगी, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन 2 कैमरों में, एक तो मेन कैमरे में प्लस टेलीफोटो में। तो आप सोच सकते हैं इसमें काफ़ी कुछ बढ़िया यूज़ किया है। आज एक Xiaomi ने वीडियो अपलोड की थी इस फ़ोन की, जो काफ़ी देखने में बढ़िया लग रहा है, जूम 50x तक दिखाया है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मेरे हिसाब से फ़ोन काफ़ी बढ़िया होगा, मगर कॉस्ट इसकी सस्ती नहीं होगी। कह रहे हैं ये 25 से 30 हज़ार तक हो सकता है। वैसे 5 तारीख को हमें पता चल जाएगा, मगर इसकी कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा होगी। अगर आप कैमरे फ़ोन्स पसंद करते हैं तो ये आपके लिए फ़ोन बहुत बढ़िया है। बैटरी बहुत बढ़िया दी है, 5300 एम एच की बैटरी दी है, 30 वॉट का चार्जर दिया है। तो हम ये नहीं सोच सकते कि हमें बीस हज़ार तक ये फ़ोन मिल जाए। तो मुझे बहुत बढ़िया फ़ोन लग रहा है, क्योंकि मेरे को कैमरे का शौक़ है, मैं मोस्टली फ़ोटो शूट करता हूँ या वीडियो बनाता हूँ, तो एक अच्छा कैमरा आ जाए इस प्राइस रेंज में इतना मेगापिक्सल का, तो मेरे हिसाब से कम नहीं होगा। काफ़ी पिक्चर्स शो की है Xiaomi ने, आप देख सकते हैं। इसके जब हम 108 मेगापिक्सल से पिक्चर क्लिक करते हैं और उसको जूम करके देखते हैं, क्लैरिटी बहुत ही बढ़िया है। अब काफ़ी पिक्चर्स दिखा चुका हूँ मैं आपको, देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया क्लैरिटी आ रही है इसमें। तो मेरे हिसाब से 25,000 अगर आता है तो बहुत बढ़िया प्राइस होगा। बाकी 30,000 थोड़ा ज़्यादा लगा मुझे, क्योंकि भाई 30,000 में बहुत बढ़िया बढ़िया फ़ोन होते हैं। हम सिर्फ एक कैमरे के लिए नहीं फ़ोन लेते, जैसे Realme X2 Pro है, Oppo Reno Ace आ गया है, और भी काफ़ी फ़ोन्स हैं इस प्राइस रेंज में, वन प्लस सेवन टी भी है। तो भाई मेरे हिसाब से 25,000 के बीच या 26-27 तक भी लाते तो भी बढ़िया प्राइस रहता। बाकी देखते हैं जो भी आता है, इन्होंने क्लियर तो कर दिया इसमें क्यों नहीं Snapdragon seven eight fifty five use किया गया, तो वो भी ठीक है। Snapdragon 730G भी काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है, क्वालकॉम का आठ एन एम के चिपसेट पे है ये, तो मेरे हिसाब से बेटर है। बाकी जब ये फ़ोन आएगा आपको उसकी अनबॉक्सिंग और हैंड्स ऑन तो मैं दे ही दूंगा, क्योंकि मैं रहता हूँ चाइना में, तो भाई चाइना में तो पहले आ ही जाएगा और तो मेरे पास ये फ़ोन आ जाएगा। तो भाई आज की वीडियो में बस इतना ही। बढ़िया लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, न्यू है चैनल पे तो वो सब्सक्राइब कीजिए। कुछ जानना चाहते हैं तो वही कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। जय हिंद, वंदे मातरम, सी you next video.